करने आते हैं इन सभी मंद्रों को तो आप बखु भी जानते हैं लेकिन क्या आपने ऐसे किसी मंद्र के बारे में सुना है जो दिन में दो बार समुद्र में डूब कर अपना जला विशे करवाता है यद नहीं सुना तो हम आपको एक ऐसे अनोखे मंद्र के बारे में बताने जा रही हैं जिसे जानने के बाद आप भी वहाँ जरूर जाना चाहोगे। भगवान शिव के इस मंदिर की खोज लगभग 200 साल पहले हुई। इस मंदिर में शिवलिंग के दर्शन दिन में केवल एक बार ही होते हैं। बाकी समय ये मंदिर समुद्र में डूबा रहता है। समुद्र तट पर दिन में दो बार जुवार भाटा आता है। जुवार भाटा के कारट पानी मंदिर के अंदर पहुँच जाता है। इस प्रकार समुद्र का पानी दिन में दो बार शिवलिंग का जला भिशेक कर वापस लोट जाता है। ऐसा हर लोज सुभह और शाम को होता है। जुवार की समय शिवलिंग पूरी तरह से जलमंगन हो जाता है। उस समय वहां किसी को भी जाने की अनमती नहीं है। यहां दर्शन के लिए आने बाले शर्धालों को खास तोर से परचे बाटे जाते हैं। जिसमें जुवार भाटा आने का समय लिखा होता है। ताकि उस वक्त मंदिर में कोई ना रहे। इस मंदिर का जिक्र शिव पुराण में रूद्र सहिंता के एकदश अध्याय में मिलता है। जो इस शिव धाम की प्राचीन होनी का प्रमाड है। इसकंद पुराण में इस मंदिर की निर्मान के बारे में काफी विस्तार से बताय गया है। और रडिक कथा की अनुसार ताड़कासुर लक्षस ने अपनी कठोर तपस्या से शिव को प्रसंद कर लिया और अमर होने का वर्दान मागा। इस वर्दान को नकारने पर ताड़क कार मचाना शुरू कर दिया। सभी देवता और रिशिमुनी उसकी आतंक से परिशान होकर महादेव की शरण में पहुँचे। तब श्वेत परवत के पिंड़ से कार्थिकी का जन्ग हुआ और उन्होंने ताड़कासुर का बद किया। जब भगवान कार्थिकी को पता च इस तरह से ये शिवलिंग यहां इस्थापित हुआ तब से ही इस तीर्थ को स्थमवेश्वर कहते हैं।